आज स्राहियं आरेटों स्ट्रेंट्स व्लावेटों स्थियुद्ध Schools लिया थे शुरू के चार कॉष्ण तो गली डेश्ँद स्पलिय। है तो अब जो कोशन बचे हैं वो मतलब कोशन नमबर नाइन तक हमने कंप्लीट कर लिया हर कोशन कहीं कहीं जगा पर तो अब 10 आप सब्सक्राइब तो सबसे पहले प्रशन पर आजो उसमें कंडिशन क्या लिखी विए लिखाव है फारा फॉर आट ओफ तैन बॉल्स और एड़ सबसे पहले बाद यह बाद आपको पता चलिए कि टोटल टैन फॉर आउट आफ टैन मतलब टोटल टैन तो यह कह सकते हैं कि नंबर ओफ बॉल् लिखाव है किसा 4 आट जिए ओफ बॉल्स निखी बएट बॉल्स का मतलब है थीन बीहोसकते हैं अब जब वर्ड्स नेहीं होते हैं कुछ बॉल्स सचीट केंतरो एक हैब तो आप लिख दो number of green balls कितनी है, for example M है, कुछ भी आप alphabet P ले लो, कुछ भी ले लो, कितनी M green balls है, and the rest are of different color, बाकि different color है, हम उनमें interested नहीं है, if the balls can be arranged in 6300 ways, तो number of ways उन्हें दे दी है, number of ways किसको, arranging 10 balls, किस चीज़ के number of ways दी है, arranging 10 balls, यह जो 10 balls आपको given है, इनको arrange करने के आपको number of ways दे दी है, पहले आप number of ways निकालते थे, अब आपको number of ways दे दी होनों है, तो फिर बोला मैं क्या है, find the number of green balls, आपको निकाला है, यहाँ पे green balls, मतलब आप लोगों के सामने, formula कौन सा use होगा, यहाँ आप लोगों को बढ़ाया है, rule number two permutation का, तो वो तरह लगाते है, rule number two permutation का क्या कहता है, कि जब आपके पास एक amount of n objects है, जिसमें से कुछ alike है, तो आप उतने factorial से divide कर देते हैं, तो permutation का formula क्या होता है, permutation, बस बताने के लिए कि याद रहे हैं आप लोगों को, when objects are not distinct, जब सारे object distinct ना हो, कुछ आपस में same हो, like, 10 ball है, 10 में से कुछ different कलर की हैं, लेकिन red कलर की 3, 4, 4 बॉले यहाँ पे, green कलर की कुछ बॉले होंगी, तो सब different नहीं है, कुछ जो बॉले हैं, वो same है, तो आप कुछ सा formula यूज करते हो, Q factorial, R factorial, आपको depend करते हैं, जितने भी case हैं, तो अगर इस question की आप बात करो, इस question में, here, आपके पास formula क्या बनेगा, number of ways कितने होंगे, number of ways निकाल देगे, formula आप यूज करोगे, total ball कितनी है, 10, तो यह हो जागा 10 factorial, अज़से कितनी alike हैं इसमें से, 4 red ball है, तो आप 4 factorial से divide कर दो अज़से green ball कितनी हैं, वो जो निकाल नहीं है, m balls हैं, तो आप m factorial से divide कर दो, बाकि सब different है, वो same नहीं है, तो आपको कुछ और divide करने के ज़रत नहीं है, यह number of ways आपको already सवाल में दे रही हैं, आपको बताए कि number of ways कितने हैं, 6, 3, 0, 0, यह number of ways है, तो दरहा solve करो, यहाँ प divided by 4 factorial multiply 6, 3, 0, 0, यह आप करते हो, ठीक है, और simple आप अपने calculator में जाओ, आपको कोई पूरी step लिखने की, show करने की ज़रत नहीं है, आप calculator में ज़रत नहीं है, मैं फिर में 24 answer आ रहा है, जहां तक मुझे आदे, गलत भी हो सकते हैं, इसलिए मैं confirm कर रहा हूं, 10 factorial, 4 factorial multiply 6, 3, 0, 0 exactly 24 आ रहा है, तो M factorial का answer क्या है, 24 है, अब आप यह नहीं बोल सकते हैं, कि M का answer 24 है, M factorial का answer 24 है, जबकि आपको M निकाल ला है, M कैसे आएगा, दोनों तरफ सेम करो आप, ठीक है, यहां factorial है, तो यहां भी factorial करो, 24 को आप किस तरह लिख सकते हो, 24 को लिख सकते हो, 4 का factorial है, अब दर्म्यान में equal का sign है, मतलब यह वहले चीज इसके बराबर है, तो यहां से understood बात है कि M की value किया जाएगी, M हो जाएगा 4 के बराबर, ठीक है, तो कितनी यहां पे green ball है, यहां पे 4 green ball है, तो 4 red थी, 4 green थी, बाकी 2 रज़ थी, वो different color की थी, यह situation है, सवाल में बनेंगी, ठी 3 English, 2 Urdu, 2 Sindhi books, total कितनी होगी, 3, 2, 5, 5, 2 साथ, total books साथ है, तो आप लिखो है, number of books, कितनी है, 7 है, अच्छा, अब subject की देखो, number of English books, English books, कितनी है, 3 है, number of Urdu books, कितनी है, 2 है, number of Sindhi books, कितनी है, 2 है, करना किया है, in how many ways, कि आप इन बुक्स को अरेंज करो, on a shelf, एक shelf के उपर, मतलब raw-wise में अरेंज कर रहे हो, circular को यह ऐसा scene नहीं आया भी तक, so as to keep all the books in each language together, वो कह रहे हैं कि आपने इस तरीके से अरेंज करना है, कि जो एक subject की books हैं, वो साथ ही रहे, इंपर इंग्यजक की book साथ रहें, उर्धो की book साथ रहे, साथ रहें, इनको अलत अलग नगदी करना है that English books different है हाँ पर, इस स貌वाल कोई हैан Это reading, English book different है, उर्धो की different है , इस तरा समझ रो जो कितीन इंग्लिष चीन वे फार ट्राइस की उड़ी सो उड़ी इसी दर हें इंगलिष नहीं सब बुक्स के साथ रखना हैं यह निके दो इंग्लिष चीन चीन से जागी नहीं इंग्लिश एक साथ हो, उर्दो एक साथ हो, सिंधी एक साथ हो, अब यह कैसे करो गया, यह आपने जब groups को, कुछ groups को एक साथ रखना होता है, तो यह उनकी permutation निकालने का method है, किस तरीके से निकालोगे, मैं थोड़ा सा method आपको समझा देता हूं, ताकि आपको बात दिक्लि हो जाए, यहां पर तीन group बनेंगे, बना लेते हैं, सबसे पहला group, English का, फिर दूसरा group, उर्दो का, और फिर दीसरा group, सिंधी का, अब यह groups आपस में तो arrange हो सकते हैं, for example, भाई पहले उर्दो आ जाए, फिर इंग्लिश आ जाए, अच्छा, पहले इंग्लिश है, दूसरे लेकिन अपर पर सिंधी आ जाए, अर्दू आफर नमर पर चाल जाए, ऐसा विलकुल हो सकता है, कि ग्रूप्स आपस में रेने हो जाए, लेकिन किताबें आपस में सेम ही रहेंगे, मतलब इंग्लिश की बूक तीन, एक साथ ही रहेंगे, इसको आप इस तरह समझ सकते हो, English तो सेंब सेंट की बुक साथ हैं लेकिन गुरूप के तो और चींज हो सकते हैं एक सिजूशन में सिंधी की बुक पहले लेगा फिर आप इंग्लिश की ले जाओ और फिर आद रोदू की बुख लेगा यह तो यहां पर अब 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 जर्फ करो तीन गुरूप मतलब तीन ए सब्सक्राइब और यह एक अलग अलग अग्रेंजमेंट है मैंने कुछ भी सेरेंजमेंट करता च्छेड़ सागी नहीं कि बस ये काम किया है कि अब मैं इंग्लिश 3 को पहले लें इंग्लिश 2 को बात मिला फॉर जेंपल 5,6,7 की बुक थी ना पहले आपने 5 रखा था फिर 6 की फिर 7 की साथ रहेंगी लिकर आपस्मैं हो सकती है इससे तरह उर्दु की जिदे आपसमे की इंग्लिश टर्स्ट्रेंग की इसके आप बिना अपके लिए इसको आप समझाना यहां पर यह शेवाहता हो ना आप लोंच आईगी ना जो performer ने मैं उसको समझ हाएईगी सो को सब्सक्राइब लेकिन वो यह समझ सकते कॉपी किया हुआ कि इसी बच्चे ने उसको एक clarity नहीं होगी गया बच्चे के concept clear है नहीं तो आपने वह solution करना है जो खुल के बताए है कि नहीं यार इस बंदे के concept की कैसे करोगे आप यहां पर highlight कर दो कि और यह सब काम अपने सब्सक्राइब करोगे यह पूरी आर्रेंजम्ट शाद है क्या एंस इंग्लिश को कर लो यह सब काम आपने एकसाथ करने तो प्रोड़क्त अब देखो यहां पर प्रोडुटेशन में यूजू कि बात की सब्सक्राइब क्योंकि सब काम आपने एक साथ करने थीनों का सेट आपने एक साथ बनाने पूरी शेल्फ पर ठीक है तो मैंने सब क्या करती है सब्सक्राइब करने हैं मतलब आपको तीनों ग्रुप को शफल भी एक साथ करोगे आप अरेंजमेंट भी छेड़ सकते हो उर्दू इंग्लिश किसी की पी सब्सक्राइब अब तो आप सॉल्फ करो इसको यह जाएका 6 x 6 x 2 x 2 x 366 वरूसे करो 72 172 को गोरो 144 तो कितनी पॉसिबिलिटे आदेंगी 144 पॉसिबिलिटी आदेंगी इन बुक्स को आपस में अरेंज करनेंगी तो कि दुकुशन नमबर 12 हमारा वोक्या अब जरा 13 का आज़ो थर्टीन हमारी कोशिश है कि इंशाला हो जाएगा है जाला के उपर कॉंसेप्ट है है बढ़ा चोटा सवाल यह सारे बढ़ चोटे-चोटे सवाल है असर्व चीज़ी कॉंसेप्ट है के अंदर थर्टीन में रिखाव है find the number of ways in which five first year students and five second year students तो number of first year students प्रेंट में नाम में एप देता हूं फाइव है इसी तरह नंबर ओफ secondary student फॉर इंडर में नाम में एस पर देता हूं यह भी पांच है शी क्या करना है number of ways आपको निकाल लें कि can be seated on a bench जिनको आप बेंच पर बिटा सकते हो अगे हैं row wise है अभी तक circular नहीं आया in an examination so that no two students of the same class are next to each other obviously बात है भाई अगर paper हो रहा है आप पेंच पर बिठा रहे हो raw wise भी for example vertical raw बना रहे हो horizontal बना रहे हो कि बढ़ी पांच फस्ते रहे हैं पांच ही secondaire है तो एक arrangement वह है alternate क्या मतलब है इसका मतलब यह अब मैं दो तरीखें के बनाता हूं दो cases यहां पर बनेंगे दों cases में आपको बना देता हूं कि यह पेपर में आपने ऐसी करना है क्योंकि यह सवाल जहने है यह बहुत देशी किसम के सवाल है इसमें को प्रॉपर डेटा नहीं बनता हर टेचर अपने हिसाफ से करवा रहा होते लेकिन जो भी आप method follow कर रहे है आपने अपनी बात पुरी convey करनी है जो आपका paper चक कर रहे है मना आप देखो solution तो यह था बस इसका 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 भी direct answer निकाल सकते हो सोच दो लाइन का सवाल है लेकिन याप आप करना वास्सक्राइब करना आप में अगे आप क्लास की कोई दो बच्छे साथ में होगा तो आप क्या करें तो तो थी फोर फाई शेक्स पांस सेकंट पांस सेंटर के बच्चे वस्थे आठाट सब और कोई बी एक सेम क्लास का दू बच्च एक साथ नहीं है अलग अलगे सारे के सारे तो ये तो आपने वन ऑट नरी अगरे Um यह मैं समझना के पांच पस्टी के बच्चे सेम है, FF मैंने लिखा इसका मतलब यह नहीं समझना, बलके मैं इसको डिफरेंट कर रहे ताके बात समझा दे, F1, S1, यह 2, 2 हो जाएंगे, 3, 3 हो जाएंगे, 4, 4, 5, 5, 5, यह क्यों किये हैं, बताने के लिए के बच्चे डिफरे लिटा ही होगा, अगर आप इसके निचे काउट डैश बनाना चाह रहे हो, तो यह आपके मर्जिया बना से, for example, और पैर अलग कर दो, मतलब उपर ही आपे काम कर लो, के ब्लैक रिप्रेजेंट से रिप्रेजेंट कर लो, तो आपके बाद और इच्छी हो जाएगी, क्या समझाने के लिए, कि यह मतलब पॉसिबिलिटीज निकाली, पॉसिबिलिटीज के लिए आपको प्रोड़क्ट पिंसे लागाना है, वो मैं आप लगाने लगा हूँ, 8,9,10, for example, जो फॉस्टियर है, यह जो पहनी पोजिशन फॉस्टियर, तीसरी, पांच्वीं, सात्वीं लिए फॉस्टियर की पॉजिशन है, तो कोई भी पांच फॉस्टियर की सुटियर के तो फॉस्टियर के सुटियर में से जएं पुछें ऑक कोई भी तीन बैञा सखते हैं तो यह फॉस्टियर को बच्चेयाँ पे है number of ways क्या हो जाएंगे बच्चों को बढ़ाने के five factorial तरीके सेकेंडर के बच्चों को बढ़ाने की five factorial है सबको एक साथ बढ़ाने हैं दोनों एक साथ प्रूफार्व होंगे प्रोडक्ट प्रिंसेपल लगेगा 120 multiply 120 इसका अंसर क्या हो जाएगा 120 multiply 120 तो बच्चों 14400 इसके total possibilities है 14400 इस तरीके साथ बच्चों बढ़ान सकते हैं दपा नहीं मनाते अभी क्योंके फाइल आंसर नहीं आगा पाइल आंसर कैसे आएगा होगा है आप लोगों कि सरी अरेंग्मेंट और किस तरह बढ़ेंगे बखतम हो की बात नहीं दूसरा केस भी है यह सब्सक्राइब अब सेकंड केस डिसकस करते हैं सेकंड केस क्या होगा सेकंड केस बच्चों यह होगा कि पहले मैंने फर्स्टियर विठा है ऐसा भी दो सकते हैं कि बेंश में बढ़ाना है सरकिल नहीं है जिसमें स्टार्ट एंड का आपको बदा नहीं है यह फिक्स है मतलब पहला बच्चा और आखरी बच्चा पहला बच्चा को बैट रहे हैं और सेकंड के निरे का पांस इनको आपस सब्सक्राइब कर सकते हो ना बतलब अब इस तरह सकते हो कि इस तो आप तो यह से तो टेन फेक्टोरिल नहीं होगा 5 फेक्टोरियल मुटिप्ला फेक्टोर दोनों को अलग अलग आप सॉल्व करों तो एक तो यह मैंने कंफ्यूजन क्लियर कर दी आ सकती जी में भी आई हो किसी के लिए लेकिन मैं बात बोलों कि आपको बताना आप में फॉस्टियर से स्टा चैंग्टीर फस्ट रिया से कंडियर फस्ट रियर सेकेंडियर फस्ट रश्ट है ऐसी भी तो शक्ति है बिल्कुल हो सकती इस वाले निम्हेंट में सेकंडर पहला बच्छा बैठा हुए तब इसके नंबर आप इसके से निकई निगलोगे तो से मोइं कॉन सब्सेशन ऑन स यहां पर आ सकते हैं फिर पूई भी चार तीन दो एक अब एंड फर्स्टियर के बच्चों पर हो रहा है जब के स्टार्ट सेकंड एर के बच्चों के हो रहा है फाइव फोर फ्री फू वन अब जब इसके नंबर वेज निकालोगे तब भी सेम कॉंसेंट होगा तो मैं काम क् देखता है चोटी सी लाइन उसपर से मिटा देता हूं इसी की डेटर बनाया था चोटी सी लाइन है तो यहां पर क्या लिखोगे नंबर ओफ वेज नंबर विस क्या होंगे फाइफ एक्टोरियल इंटु फाइफ एक्टोरियल जो के बराबर होगा 14400 अब सवाल मेरा यह है किया यह दोनों इवेंट अब मैं इवेंट क्या ले रहा हूं तो को डिवेंट करते हैं किस चीज वह इंब कुछ भी हो सकते हम सवाल के अंदर अब जुम्हूख़ें कि यह पहले जो दूसरा इवेट है मतलब पहला अबच्चा है ऑगा फिर जबके ऑनिपकर किस पर रहा क और फिर्स यर्ट यह दो अलग एवेंट है और यह मुचली एक्सक्लूजिव इवेंट इनको एक साथ प्रफॉर्म करी नहीं सकते हैं किया यह पॉस्पिर्टी है कि का समरूल के टोटल वेस यहां पर क्या हों इस फॉर सांद गश्र काफी था एक बात्य देखा यह पता है अगया टीचर की बुक्स में देखा यह पता है तिजर लिए नोटमें कि वह एक इसको एक हैसे फाइट करोगे न होगा तो यहां चुल्ट फेक्टोरिल वितुश्य। घ्रीं नगाते हैं यह वैल्य बिदक नहीं बढ़ता क्योंकि नग्राइट यह लेकिन जीप वर्फ गड़ेगा बताप तो concept अजीब सा होगा क्योंकि आप इसको सम रूल से करोगे तू फैक्टोरियल लगाने के तुक नहीं है तो इस तरीके से करोगे सवाल अच्छा इसके लेक्टर का इसमें आपको को बेसिकली करना किया आपको डिफरेंट चीजें के वेन हैं लाइक सब तर्मोटेशन के रूल को और मुंस्त इन्होंने कंभाइन किया है क्या लिखा है फाइंड नंबर ऑफ बीड्स कितनी बीड्स है नंबर ऑफ बीड्स फाइफ है इसको सब्सक्राइड है इसको आप समझ सब्सक्राइब करना है तो सबसे पहली चीज रॉर अरेंजमेंट तो अगर आठ मोटी है उनको आपने एक रॉर की फॉर्म में और अगें देखो इन कोशन में चीज इंप्लाइड है कि मोटी डिफरेंट है सेम नहीं क्योंकि अगर आठ की आठ चीजन सेम हो उनका आपने चीज बाइब करना है तो इकी पॉसिविटी क्योंकि हाथ दूसी पॉसिविटी सेम ही होगी क्योंकि सब आपस में सेम ही है किसी को आठ पीसे करो तो कोई हर्म ही पता चलेगा तो इसमें प्लाइड है कि डिफरेंट आरेंगे सारी इंवन लिखा रहें है हाँ सॉली इन पॉसिविटी को मॉल्टिपाइगर दो एड से मैं वली भी आप कर सकते हैं इसके के जुरत नहीं है आपको जल्दी आमसा निकाले तो चालेस तीन सो बीसे चालेस तीन सो बीस हां तो यह नमबर हमेज आगे पहले पाट दूसरा पाट क्या है पार्ट हो में है अरेंज इन इसको इस तरह करें एब अब सब्सक्राइब कर रहे हैं सब्सक्राइब अरेंजबन तो कल मैंने बताया था अगर टेबल के आरांट आप में चीजों को अरेंज करना है तो एक काम हो जाता है कैसे क्योंके एक और फिक्स कर दो इसका अगर आप फॉर्मल लिखना चाओ इस च accusation क्या होता है एक कई आप काम हता है कि Εसका करते हो बाकिएस करते हो लिन्यर बाइस तो एक फिक्स होते हैं बागी साथ बचेंगे साथ को अरेंज करने कि 7 तरीके होते हैं ठीक है तो यह होते हैं 7 फेक्टोरियल आंसर आदेगा 5040 और आफ्री चीज़ क्या लेकिए हुए necklace part number 3 में क्या है necklace arrangement necklace arrangement में आपने देखा था कि आप क्या करते हो तो से डिवाइड करते हो जो आपने circle arrangement में क्यों क्योंकि necklace arrangement में clockwise डिफरेंट नहीं होती देट स्वाइड नंबर वेस का फॉर्मॉला क्या होता है यहां पर वेस का फॉर्मॉला होता है और मामेस वान फंक्तोरील दिवाइड गया थो तुए यह हो जाएगा एड माइनस वन सब्सक्राइब हो जाएंगे मैं को सब्सक्राइब है तो उसमें हमने जब अपनी बेगर के लिए था तो हमें तूना की लगा था उसने सब्सक्राइब है तो क्या करता है उसके ओपर फूल डाल लगा दिया लगाने के बाद उनको जोड़ के एक सर्कल बना देता है तो अब कंसिडर कर लो सर्कल बन गया आपका अब फूलों की अर्रेंजमेंट आपने चेंज करने हैं सब्सक्राइब की तो बांबर में सब्सक्राइब करने हैं। नंबर ऑफ वेल्ड कितने हैं। नंबर ओफ यहां पने नाइं तो नंबर ओफ बैस कितने हो इंगे लिग दो रैकेट में falar इंजिंग इन को तो यहां पर जो चीज बता है ने को बागी को अरेंज करेंगे टेबल नेखलें से तरीजिसे लिए आथा एंटी क्लॉक्वाइज क्लॉक्वाइज मैटर नहीं करती तो एट फेक्टोल तो होगा लेकर अगेर आपको टू से डिवाइट करना पड़ेगा क्योंकि एंटी और क्लॉक्वाइज दोनों सेम होंगी यहां पर तो जो टेबल में आपको दो रेंगे होती है नेकलेस में वह एक सुसाट यह आपके पास कोटल लंबर हो बेजा देंगे इतने तरीके से आप फ्लावर्स को कर सकते हो अगें इन्हों सब्सक्राइब बोलें तो इसके इंप्लाइड होता है कि फ्लावर्स डिफरेंट हैं कि सवाल की नेचर आपको बताएती हैं किस किसम का सवाल है ठीक इसके बजो इस क्लास में इतने इंशाला बाकी जो है वो नेक्स लास पढ़ेंगे अल्ला आपक्स